हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। एप्पल ने एक नई एक्सेसरी जो है अपने iPhone के लिए कर दिया है लॉन्च, जिसका नाम है magsafe battery pack. अब ये magsafe battery pack जो है दोस्तों, आपको लगेगा एक बहुत ही महंगा सा पावर बैंक, लेकिन यहाँ पे ये एक सीक्रेट फीचर iPhone 12 सीरीज का करता है अनलॉक। जैसे इसको एप्पल ने लॉन्च किया, यहाँ पे इसी के साथ एक सीक्रेट फीचर जो है सामने निकल के आया है, जिसके बारे में हम काफ़ी टाइम से सुन रहे थे। सबसे पहले मैं आपको ये magsafe battery pack के बारे में बताता हूँ, उसके बाद इस फीचर के बारे में बताता हूँ जो ये magsafe battery pack जो है अनलॉक करता है आपके iPhone 12 सीरीज के अंदर। यहाँ पे दोस्तों ये जो magsafe battery pack है ये एक सिर्फ 1460 mAh capacity वाला पावर बैंक है, जो मैग्नेटिकली आपके iPhone 12 सीरीज के बैक साइड में हो जाता है अटैच। मैगसेफ दिया हुआ है पीछे iPhone 12 सीरीज के अंदर, जिसके अंदर मैग्नेट्स है, और इस पावर बैंक के अंदर भी मैग्नेट्स है। तो यहाँ पे ये पीछे जो है चिपक जाता है और आपके iPhone को जो है वायरलेसली करता है चार्ज। तो जब भी आपको जूस की ज़रूरत है, आपको एक्स्ट्रा बैटरी की ज़रूरत है, आप अपने iPhone के पीछे जो है इसको लगा देंगे और ये वायरलेसली आपके iPhone को जो है चार्ज करेगा। अब यहाँ पे इसके जो स्पेसिफिकेशंस है, इसके जो चार्जिंग कैपेबिलिटी है, ये आपको बिल्कुल भी इंप्रेस नहीं करेगी। क्यों, मैं आपको बताता हूँ और इसका प्राइस भी आपको बताता हूँ। यहाँ पे इसकी जो चार्जिंग कैपेबिलिटी है, जब ये magsafe battery pack जो है आपके iPhone 12 के पीछे लगा हुआ होगा और कोई भी एक्सटर्नल चार्जर इसके साथ जुड़ा हुआ नहीं होगा, उस टाइम पे सिर्फ 5 वॉट की वायरलेस चार्जिंग ये प्रोवाइड करेगा आपके iPhone 12 को, यानी कि बहुत ही स्लो चार्जिंग आपका iPhone 12 जो है इसके ज़रिए से करेगा। इसमें क्या होता है बेसिकली आपके iPhone 12 मिनी 12 जो लाइनअप है, जो छोटे आईफोन्स है, 12 प्रो मैक्स वालों को तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन 12 और 12 मिनी वालों को क्योंकि बैटरी लाइफ यहाँ पे उतनी ज़्यादा नहीं है, खास करके 12 मिनी को, तो यहाँ पे एक्स्ट्रा 1460 mAh कैपेसिटी की बैटरी जो है यहाँ पे ऐड हो जाती है, जिसकी मदद से आप पूरा दिन जो है फ़ोन को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे अपने डेस्क पे और इस magsafe battery pack के अंदर जो लाइटनिंग पोर्ट एप्पल ने देके रखा है, इसके अंदर भी लाइटनिंग पोर्ट आता है, इसके ज़रिए से अगर आप उस magsafe battery pack को करते हैं चार्ज, तो उस टाइम पे वो आपके iPhone पे अगर चिपका हुआ होगा पीछे से मैगसेफ की मदद से, तो आपके iPhone को भी वो चार्ज करेगा और उस टाइम पे जो वायरलेस चार्जिंग वो आपके iPhone को देगा वो 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग होगी, जो कि आपके iPhone 12 के लिए वायरलेस चार्जिंग की मैक्सिमम पावर कैपेसिटी है। लेकिन दोस्तों ये जो कैपेबिलिटी है इसकी 15 वॉट की चार्जिंग प्रोवाइड करने की, अपने आप को चार्ज करते करते आपके iPhone को भी फास्ट चार्ज करने की, उसके लिए आपको 20 वॉट का चार्जर जो है एप्पल का वो मिनिमम लगेगा। उसके नीचे वाले चार्जर से आपको 15 वॉट की वायरलेस चार्जिंग यहाँ पे देखने नहीं मिलेगी। ये magsafe battery pack जो है ग्यारह हज़ार रुपये का इंडिया के अंदर काफ़ी महंगा है, सिर्फ 1460 mAh capacity की बैटरी के लिए, और इसके अंदर जो है आपको कोई चार्जर, कोई चार्जिंग केबल कुछ भी नहीं मिलता। तो सभी आपको अपने iPhone के साथ जो आपने खरीदा है उसको इस्तेमाल करना है यहाँ पे। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो magsafe battery pack है ये कौन सा सीक्रेट फीचर अनलॉक कर रहा है वो बताने के लिए मैं इसका एक और फीचर बता देता हूँ। यहाँ पे जब आपके iPhone के पीछे आप इसको लगाते हैं और इसको चार्ज करते हैं, तो मैंने आपको बताया कि वायरलेस चार्जिंग आपके iPhone को मिलेगी 15 वॉट की, लेकिन अगर आप उस टाइम पे अपने iPhone को चार्जिंग पे लगाते हैं और पीछे चिपका हुआ है आपका magsafe battery pack, तो उस टाइम पे आपका iPhone जो है आपके magsafe battery pack को करेगा reverse wireless चार्ज। अभी तक हमको यही सुनने में मिल रहा था कि एप्पल ने iPhone 12 सीरीज के अंदर पीछे मैग्नेट्स तो दिया है लेकिन reverse wireless charging नहीं दिया है। लेकिन iOS 14.7 और इस magsafe battery pack ने ये हमको बताया है कि अब जो है आपका iPhone 12 सीरीज, चाहे 12 मिनी हो, 12 हो, 12 प्रो हो या 12 प्रो मैक्स हो, ये reverse wireless charging भी सपोर्ट करता है magsafe battery pack के लिए। तो यहाँ पे ये कमाल का फीचर था जो iPhone 12 के अंदर एप्पल ने छुपा के रखा था। फीचर देता है फिर उसको जो है छुपा के भी रखता है। ये कमाल की बात है एप्पल की, एप्पल के अलावा ये चीज़ कोई नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पे जब तक कि वो सही तरीके से एग्जीक्यूट नहीं हो तब तक एप्पल उसको इंप्लीमेंट भी नहीं करता है। अब यहाँ पे magsafe battery pack जो ग्यारह हज़ार रुपये का है, एक्स्ट्रा बैटरी प्रोवाइड करता है, इसके बहुत सारे ऑल्टरनेटिव भी हो सकते हैं। इसकी जगह आप कोई बैटरी केस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इसका जो इंपॉर्टेंस है इस तरीके से सामने निकल के आता है कि एक्स्ट्रा बैटरी पावर तो आपको दे रहा है, लेकिन जो नेटवर्क के लिए एक्स्ट्रा कंजम्पशन होता है जनरल बैटरी केसेस के अंदर, यानी कि आपका iPhone जो होगा उस पर अगर आप एक बैटरी केस लगा देते हो तो उसमें नेटवर्क कवरेज जो है उसका इशू आता है, नेटवर्क को ब्लॉक करता है, एंटेनास को ब्लॉक करता है, जिसकी वजह से ज़्यादा बैटरी इस्तेमाल होती है। इसलिए ज़्यादा बड़ी बैटरी वाला बैटरी केस आपको वहाँ पे इस्तेमाल करना पड़ता है, जो कि magsafe battery pack के केस में ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे क्योंकि ये एकदम क्लीन रहेगा, सब साइड से ओपन रहेगा, सिर्फ आपके iPhone पे पीछे चिपकेगा। अगर आपने कोई मैगसेफ का केस लगाया तो, या फिर आपका iPhone जो है विदाउट केस के आप इस्तेमाल करेंगे तो उस टाइम पे यहाँ पे नेटवर्क का इशू नहीं आएगा, जिसकी वजह से आपकी बैटरी की एफिशिएंसी जो है वो मेंटेन करते हुए वो आपकी बैटरी कैपेसिटी बढ़ाएगा। अब यहाँ पे जो भी मैंने फीचर्स बताया दोस्तों, जो सीक्रेट इसका फीचर अनलॉक होता है, ये इसके प्राइस को जस्टिफाई तो डेफिनेटली नहीं करता, लेकिन क्योंकि एप्पल की अपनी खुद की ओरिजिनल एक्सेसरी है तो डेफिनेटली एप्पल इसको ज़्यादा ही प्राइस करता है। और मेरी अगर आप माने तो iPhone 12 प्रो मैक्स यूजर्स के लिए ये जो है कुछ काम की नहीं हो सकता है मैं लूँ इसको रिव्यू करने के लिए और फिर इस्तेमाल भी करूँ, लेकिन iPhone 12 प्रो मैक्स यूजर्स जो है उनको ये चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है। iPhone 12 मिनी या 12 यूजर्स जो है उनके लिए ज़्यादा सूटेबल रहेगा एप्पल का magsafe battery pack. और दोस्तों जिन लोगों ने ये शोबाजी वाले iPhone लेके रखा है, जैसे ये गोल्ड वाला iPhone 12 प्रो मैक्स मेरे हाथ में है, तो इस टाइप के Phone इस्तेमाल करने वालों के पास ज़्यादा पैसा होने के बावजूद भी वो इस बैटरी पैक का फ़ायदा नहीं उठा सकते, क्योंकि जब कस्टम बैक आप बनवाते हैं तो यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग की कैपेबिलिटी जो है कंप्लीटली चली जाती है आपकी। आप में से बहुत लोगों का सवाल ये होगा कि पुराने iPhone जो है, जिनके पास iPhone 11 है, 11 प्रो, 11 प्रो मैक्स या जितने भी आईफोन्स है जो कि वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करते हैं, क्या इनके साथ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? तो आंसर हाँ भी है और ना भी है। हाँ इसलिए है क्योंकि हाँ इससे आपको यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग मिल जाएगी, एक्स्ट्रा बैटरी मिल जाएगी, सब चीज़ मिलेगी, लेकिन आपको जो चीज़ नहीं मिलेगी वो है मैगसेफ की कैपेबिलिटी। तो ये जो इस तरीके से चिपक नहीं पाता हमारा जो पुराने आईफोन्स है मैगसेफ चार्जर के साथ, उसी तरीके से magsafe battery pack के साथ भी ये चिपक नहीं पाएंगे। तो ये है दोस्तों magsafe battery pack की सारी इन्फॉर्मेशन। ग्यारह हजार रुपए का है, अगर आप में से किसी को लेना है तो ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, लेकिन अभी तक एप्पल की वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आपको कैसा लगा दोस्तों ग्यारह हजार रुपए का ये छोटा सा पावर बैंक iPhone 12 सीरीज के लिए, मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.